नमस्कार दोस्तों, वेलकम फ्रेंड्स। आज हम बात करेंगे एक एंटीबायोटिक सस्पेंशन के बारे में जो कि बच्चों के लिए यूज होता है, Moxclav DS syrup के बारे में। आज जानेंगे इसके यूज, डोज, साइड इफेक्ट, क्या क्या काम में यूज हो सकता है, किनको नहीं दिया जा सकता, साइड इफेक्ट क्या क्या हो सकता है, डॉक्टर किन किन काम में ये प्रयोग लाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप देखना शुरू कर चुके हैं Meditube YouTube channel one step learn of advance medical knowledge. अगर अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आगे ऐसे ही वीडियो पाने के लिए, और हम हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंच सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज जैसे कि मैं बताया, आज बात करने वाला है डॉक्टर का पसंदीदा एक मेडिसिन एंटीबायोटिक, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं ये वाला मेडिसिन, और किन किन कामों में यूज़ होता है चलिए जान लेते हैं। Moxclav DS, जो कि amoxicillin and potassium clavulanate oral suspension के मदद से बनाया गया है, जिसके मार्केटिंग में मार्केट किया है सन्स फार्मास्यूटिकल कंपनी ने, जो कि एक बहुत अच्छा कंपनी है, आप जानते हैं। इसका प्राइस जान लेते हैं आप। इसके प्राइस जो रहता है वो टाइम के अकॉर्डिंग बढ़ सकता है। अभी का टाइम से जो प्राइस है वन फोर्टी फाइव रुपीज़ है, एक सौ पैंतालीस रुपया। ये आप जानेंगे इसके क्या क्या काम में यूज ला जा सकता है। डॉक्टर इसके उसका एक्सपीरियंस से यूज लेते हैं। ये फिर भी डॉक्टर जो नॉर्मल यूज लेते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा यूज लेने वाला मैं बताता हूँ। ये यूज होता है फेफड़ों में सूजन आ जाना या इन्फेक्शन हो जाना, हमारा लंग्स में जो इन्फेक्शन हो जाता है उसके कारण खांसी चलता है, फीवर भी आता है, बहुत ज़्यादा इरिटेशन फील होता है बच्चे का, इस कारण में ये वाला डॉक्टर का प्रेस्क्राइब होता है। और एब्डोमेन पेन होना, पेट में दर्द हो जाने के वजह से, कुछ इन्फेक्शन के वजह से पेट में दर्द होता है, उसके कारण से भी डॉक्टर इसको प्रेस्क्राइब करते हैं। और सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं बार्न केस में, या जल जाने के कहीं पर जल जल गया, उसके घाव सूख नहीं रहा है, उसके लिए डॉक्टर ज़्यादा से ज़्यादा इसको प्रेस्क्राइब करते हैं। सबसे पसंदीदा मेडिसिन है डॉक्टर का ये एंटीबायोटिक। और हड्डियों में कुछ इन्फेक्शन हो जाना और ऐसे ही जॉइंट में पेन होना बच्चे का, बच्चे का आंखों लाल हो जाना, बच्चे का हर तरीके का प्रॉब्लम का एक पसंदीदा मेडिसिन Moxclav DS है। फोर ये फोर फिफ्टी सेवन एम जी में आता है। इसका पाउडर सस्पेंशन पाउडर, पाउडर फॉर्म में आता है। ऐसे ही ऐसे ही पाउडर फॉर्म में आता है, उसके साथ एक डिस्टिल वाटर होता है जिसको काट के इनके साथ मिला के लेना चाहिए। ये सात दिन से ज़्यादा ना ले, सात दिन तक ही इसका, इसके घोलने के बाद सात दिन तक ही इसका डेट होता है, उसके बाद लेने से कुछ अलग प्रभाव पड़ सकता है। ये डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन से ही ले, बच्चे का कुछ डोज ऐसे ही खुद से ना ले। फिर भी इसका डोज मैं बताता हूँ जो कि नॉर्मल होता है, जो कि डॉक्टर उसका प्रिस्क्रिप्शन में बच्चे का वेट, एज और रोग का सीवियरिटी देख के मेंशन करता है। फिर भी जो नॉर्मल डोज है वो है फाइव एम एल करके आप दो दिन दो बार ले सकते हैं दिन में, खाने के बाद, बच्चे को कुछ खिलाने के बाद दो बार ले सकते हैं। ऐसे ही कुछ था इसका डोज और यूजेस। साइड इफेक्ट जान लेते हैं। साइड इफेक्ट हो सकता है यूज करने पर बच्चे का हेडेक हो सकता है, बच्चे उल्टियाँ कर सकती है और लूज मोशन भी हो सकता है, यानी बार बार स्टूल भी कर सकता है बच्चा। पेशाब में कुछ कलर चेंजेस हो सकता है, इसे घबराए नहीं, मेडिसिन बंद होने से ये सब सिम्टम चला जाता है। फिर भी बच्चे का सिम्टम है, आपको ज़्यादा लगे तो आपके डॉक्टर के साथ संपर्क कीजिए जो कि आपको बेहतर ट्रीटमेंट दे सके। ऐसे ही सब कुछ आज जान लिए मॉक्सक्लेव सीवी के बारे में। आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे ही कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के। और आज चलते हैं, तब मिलते हैं अगले वीडियो पर। तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, अच्छे रहिए, धन्यवाद।